शिवसेना उद्धव बाला साहब ठाकरे पार्टी के नेता और सांसद arvind sawant इस वक्त हमारे साथ में हैं। सावंत साहब, जिस तरह से अब आरएसएस कह रहे हैं, उनके आ, सुनील आंबेकर कह रहे हैं कि जो जातिगत जनगणना है उसको आरएसएस सपोर्ट करती है, बस इसका राजनीतिक इस्तेमाल ना हो।
पहले ये मार्गदर्शन आदरणीय RSS के जो प्रमुख है उनको मेरी विनती है कि ये मार्गदर्शन पहले आप अपने लाडले भारतीय जनता पार्टी को करिए, क्योंकि हर चीज की राजनीति करना ये उनका बड़ा तत्व है, सत्व भी है आजकल। उस तत्व के आधार पर वो राजनीति करते रहते हैं। तो पहला ये मार्गदर्शन उन्हें करें और बाद में कहे। एक तो स्वा, मतलब स्वागत करता हूं, देर आए दुरुस्त आए कुछ न हो, एटलीस्ट आपने ये तो मान्यता दे दी, लेकिन मान्यता देने के बाद में जो आपने उसके ऊपर टिप्पणी की है वो टिप्पणी का मार्गदर्शन भारतीय जनता पार्टी को आवश्यक है, इतना ही मुझे समझ में आता है।
आपको लगता है कि बीजेपी मानेगी आरएसएस ने अगर बोला है?
वो उनकी बात है, हमें क्या करना है। आजकल उनका क्या रिश्ता है वो भी नहीं समझता है, क्योंकि जबकि माधव जी को उन्होंने कश्मीर में भेजा तो रिश्ता सुधर गया कि बिगड़ गया मुझे नहीं मालूम।
दूसरी एक बात की नितेश राणे का जो बयान सामने आया जिसको लेकर अब उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज हुई है और नारायण राणे कह रहे हैं, उनको भी उनको नसीहत दे रहे हैं कि जो मैं उनको समझाऊंगा कि इस तरह से बयान नहीं देना चाहिए। इस पूरे मामले को कैसे आप देखते हैं?
मुझे, मैं उस मामले पे देखना ही नहीं चाहता, क्योंकि लाचार सरकार इस maharashtra में बैठी हुई है, असंवैधानिक सरकार इस maharashtra में बैठी हुई है। कानून व्यवस्था के बारे में कुछ भी बात करो, अगर वो भारतीय जनता पार्टी की है तो उनके लिए कानून व्यवस्था नहीं है। ये तो ये बयान परसों जो राजकोट में जो हुआ, राजकोट किले पर जो हुआ, उस पर भी कार्रवाई होनी चाहिए ना। और क्या चाहते हैं आप? पुलिस को भिड़कर उसके साथ जिस तरह से ताल्लुक सालुक उन्होंने जो सुलूक किया वो क्या है, वो भी तो कानून की अपेक्षा करते हैं कि कानून व्यवस्था वहां भी होनी चाहिए थी। तो ये सारी चीजें उनके बारे में मुझे तो कभी लगता है कि जबकि भारतीय जनता पार्टी ने तय ही कर लिया है कि हम संस्कृतिहीन पार्टी करके आगे चल के उनको नामकरण चाहिए, तो भाई व्यभिचारी लोगों को लेके चलना है, चलने दो। आचार विचार सब कुछ व्यभिचार, यही उनका अधिकार, वो है भारतीय जनता पार्टी।
महाराज के पुतले पर भी राजनीति हो रही है। अब बीजेपी के नेता देवेंद्र फडणवीस कह रहे हैं कि नेहरू जी ने भी अपनी किताब डिस्कवरी ऑफ इंडिया में गलत लिखा महाराज के बारे में, फिर वो हवाला दे रहे, उनके दूसरे नेता कह रहे कि कर्नाटक में गलत हुआ, ये मध्य प्रदेश में छिंदवाड़ा में पुतला गिराया गया। वो कांग्रेस के ऊपर ढकेल रहे कि कांग्रेस भी इसके लिए माफी मांगे। ये सवाल आपसे भी पूछे, पूछ रहे हो।
नहीं नहीं, मुझे कब्र खोदनी नहीं, उनको खोदने दो, और उसी भी बाद में वो गिरने जाने वाले हैं। उनका यही तो धंधा है ना, इतिहास को भी मरोड़ना खिचोड़ना। कल भी उन्होंने कहा लूटी नहीं जरूरत, क्या बताए उनको। ऐसे ऐसे लोग विद्वान वहां पड़े हुए हैं कि बस बहस करना, और लोगों को गलत रास्ते पर लेके जाना, यही तो उनका काम है। ज्यादा उनके पीछे पड़ना नहीं। उनको बोला व्यापम की याद करो, जरा जरा याद करो व्यापम की, मध्य प्रदेश की। भूल गए होंगे आप, हम नहीं भूले हैं, इतना ध्यान में रखना।
आखिरी सवाल है कि महिला सुरक्षा का मुद्दा आप लोगों ने उठाया था कि लाडली बहन से ठीक है वो है, लेकिन महिला सुरक्षा भी जरूरी है। बदलापुर का मामला और इसके बाद कई कई सारे कई सारे मामले आए।
अभी देखो ये आपके सामने मेरा पत्र है।
अब सरकार कह रही है कि हम आ, हर घर दुर्गा अभियान चलाएंगे जिसमें युवतियों को प्रशिक्षण।
काय का अभियान चलाते हो? महामहिम राष्ट्रपति जी को साष्टांग नमस्कार कर, करके कहता हूं कि आपने कल परसों भी जो संवेदना जताई वो मणिपुर में नहीं जताई थी, जबकि हमारी महिला पहलवान वहां जब आंदोलन कर तभी भी नहीं जताई थी। और आपके पास maharashtra विधानसभा में आदरणीय जब उद्धव जी ठाकरे साहब मुख्यमंत्री थे तो महिला सुरक्षा के लिए शक्ति बिल पास किया गया। maharashtra की विधानसभा में, विधान परिषद में पास हुआ। दोनों ने मिलकर आपके पास भेजा है उसको मान्यता देने के लिए। कितने महीने लगेंगे वो भी तो बताओ, फिर महिलाओं की सुरक्षा की बात करो।